नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। CAA के बाद या उसके उससे भय को लेकर के जो आगे परिस्थितियाँ पैदा होने वाली है, पूरे देश में हंगामा है। बहुत सारे लोग हैं जो सड़कों पे उतरे हुए हैं, लेकिन CAA को नहीं जानते। हर किसी के मन में यही आशंका है जो सड़क पे उतरा है कि पता नहीं हम इस देश के नागरिक हैं कि नहीं हैं, अपने को देश का नागरिक साबित कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि इस देश में रहने वाले 90% लोग पहले से ही भारत के नागरिक हैं, बल्कि 90% से भी ज़्यादा। और ये किसी के रहमो करम पे नहीं, लेकिन बल्कि भारत का संविधान उन्हें ये अधिकार प्रदान कर रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कैसे कैसे माने कि मैं भारत का नागरिक हूँ। इसमें बहुत कुछ आपको साबित करने की ज़रूरत नहीं है। इतना डर, भय, दहशत क्यों? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 5 से लेकर के और 11 तक भारतीय नागरिकता के बारे में कही गई है। 5 से 10 के बीच में ये बताया गया है कि कौन-कौन देश का नागरिक होगा, कैसे देश का नागरिक बनेगा। और अनुच्छेद 11 में ये बताया गया है कि भारतीय संसद को ये अधिकार है कि वो नियम कानून इसके बाबत बना सकती है, जिसके आधार पे नागरिकता अधिनियम 1955 बाद में पारित हुआ। तो कौन-कौन नागरिक है, कैसे आ, मैं ये कह सकता हूं कि आप भी भारत के नागरिक हैं, मैं भी भारत का नागरिक हूं, अधिकांश लोग भारत के नागरिक हैं। तो अनुच्छेद 5 के मुताबिक यदि कोई व्यक्ति भारत में जन्म लेता है और उसके माता-पिता दोनों या दोनों में से कोई एक भारत में पैदा हुआ है तो वो भारत का नागरिक है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। अनुच्छेद 6 कहता है कि पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता के संबंध में कि 19 जुलाई 1948 से पहले पाकिस्तान से भारत में आकर रह रहे लोग भारत के नागरिक हैं। यानी कि एक कट ऑफ डेट दी गई, क्योंकि उस समय कुछ लोग उधर चले गए थे, आना चाह रहे थे। और 19 जुलाई 1948 के बाद आए लोगों को अपना पंजीकरण कराना होगा, उस समय की ये व्यवस्था की गई थी। अनुच्छेद 7 कहता है कि पाकिस्तान जाकर वापस लौटने वालों कोई व्यक्ति 1 मार्च 1947 के बाद पाकिस्तान चला गया और थोड़े समय बाद वापस आ गया तो 19 जुलाई 1948 के बाद आए लोगों के लिए बने नियम मानने होंगे, मतलब उसे भारत में कम से कम 6 महीने तक रह के अपना पंजीकरण कराना होगा। ये उस समय की परिस्थितियों के मुताबिक है, मतलब इसकी इसकी कोई आज के डेट में खास महत्ता नहीं है। अनुच्छेद 8 कहता है कि विदेशों में रह रहे भारतीय लोगों के बच्चों को नागरिकता दी जाएगी, बशर्ते कि विदेश में पैदा हुए किसी भी बच्चे को भारत का नागरिक माना जाएगा, उसके माता-पिता या दादा-दादी में से कोई भारत का नागरिक हो। ये भी हम लोग शर्तें पूरी कर ले रहे हैं जो इससे प्रभावित हो रहे हैं। अनुच्छेद 9 कह रहा है कि भारत के एकल नागरिकता कानून के बारे में कि अगर कोई भारतीय नागरिक किसी दूसरे देश की नागरिकता ले लेता है तो ऑटोमेटिक वो भारत का नागरिक नहीं रह जाता है। अनुच्छेद 10 कह रहा है कि 5 से अनुच्छेद 9 के बीच के नियमों का पालन कर रहे लोग भारत के नागरिक हैं।
ठीक, ये उस समय की बात है। अब आ जाते हैं 1955 का नागरिकता अधिनियम। ये तो संविधान में इसका जिक्र कर दिया गया, लेकिन साथ में अनुच्छेद 11 में भारतीय संसद को ये अधिकार दे दिया गया कि वो इसके रिगार्डिंग जो है नियम कानून बना सकती है। तो जब 1955 में भारतीय नागरिकता अधिनियम बना तो उस और बाद में समय समय पर 1986 में, 2003 में उसमें संशोधन भी किए गए। तो अब पूरी परिस्थिति क्या बन रही है ये एक लाइन में समझने लायक है कि कोई भी व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 यानी कि जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ से 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी के बीच भारत में पैदा हुआ है, वो भारत का नागरिक है। 26 जनवरी 1950 इसलिए ये कट ऑफ डेट रखी गई कि उधर के सारे लोग कवर हो चुके थे। तो 26 जनवरी 1950 से लेकर के 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक आपके माता-पिता या तो भारत में पैदा हुए हों या आप पैदा हुए हों तो आपको ऑटोमेटिकली भारत की नागरिकता मिल जाती है। लेकिन 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से लेकर 4 दिसंबर 2003 तक भारत में जन्मे लोग तभी भारत के नागरिक होंगे जब उनके माता-पिता में से कोई एक भारत में पैदा हुआ हो, क्योंकि उसके बाद ना आवागमन एक दूसरे देशों में जाना ये सब ज़्यादा शुरू हो गया था। तो अलग-अलग समय पे जैसे जैसे समस्याएं आती गई नागरिकता अधिनियम में संशोधन किया जाने लगा। तो मुझे तो ये लग रहा है कि उन्नीस सौ सत्तासी वाला जो प्रोविज़न है कि आप भारत में पैदा हुए हों या आपके माता-पिता पैदा हुए हों, ये प्रमाणित करने में किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी के बाद 2004 दिसंबर 2003 तक भारत में जन्मे लोग, मतलब जिसका जन्म भारत में हुआ हो, जब उनके माता-पिता में से कोई एक भारत में पैदा हुआ हो तो ये भी अधिकांश लोग मिल जाएंगे। और 4 दिसंबर 2003 के बाद से वे लोग भारत के नागरिक होंगे जो भारत में ही पैदा हुए हों, साथ ही उनके माता-पिता दोनों या दोनों में से कोई एक भारत का नागरिक हो और माता-पिता में से कोई भी अवैध प्रवासी न हो। तो बहुत साफ साफ से ये तीन चार जो डेट कट ऑफ डेट है ना, इससे काफ़ी हद तक लोग कवर हो जाते हैं। दिक्कत सिर्फ उन लोगों की है जो ये चौथा प्रोविज़न बताया गया कि आ, उनके माता पिता भारतीय नागरिक हो, यदि भारतीय नागरिक नहीं है तो उनमें से कोई एक हो, माता और पिता में से कोई भारतीय नागरिक हो, और शर्त यह है कि अवैध प्रवासी न हो। यहीं पे आकर के मामला फंस रहा है कि वो यदि अवैध, मान लीजिए कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, कहीं से किसी भी देश से आकर के आप यहाँ रह रहे हैं इस कट ऑफ डेट के बाद 4 दिसंबर 2003 के बाद, और आपका आपके बच्चे जो है भारत में पैदा होते हैं और आप भारत में नहीं पैदा हुए हैं और अवैध प्रवासी हैं, तो नागरिकता नहीं मिलेगी। और इसी के लिए ये प्रोविज़न किया जा रहा है। तो मुझे जहाँ तक मैं जितना गुणा भाग इसमें लगाया कि अधिकांश लोग जो कट ऑफ डेट है उसमें कवर हो जा रहे हैं, बहुत कम लोग बचेंगे जिनको ये साबित करने की ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि बेशक भारत सरकार ने, मोदी गवर्नमेंट ने इस CAA को लेकर के बहुत अच्छा होमवर्क नहीं किया, लोगों में डिस्कशन नहीं हुआ, आ, उस सारी बातें अपनी जगह पे ठीक है, जो हिंसा हो रही है उसको तो जायज़ नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन कल जो होम मिनिस्ट्री जिस तरीके से आ, एक्टिव हुई, पहले सूत्रों के हवाले से क्लेरिफिकेशन भेजा, उसके बाद एक्टिव हुई, खुद उसने ट्वीट किया और उसमें उसने बताया कि ऐसी कोई बात ही नहीं है, आ, जो डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे अभी तो उसकी शर्तें तय होंगी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट मांगे जाएं और आ, वो इतने आसान चीज़ें होंगी कि किसी के लिए उपलब्ध कराना बहुत मुश्किल नहीं होगा। लेकिन सबसे जो खास बात बोली गई है वो ये बोली गई है कि यदि किसी के पास कुछ भी नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ जो है अड़ोस पड़ोस के अपनी कम्युनिटी के दो गवाह चाहिए, दो चार एक जो भी वो प्रोविज़न बनाया, अभी प्रोविज़न बना नहीं, जो आके कहे कि हाँ ये हमारे मोहल्ले में इतने दिनों से रह रहे हैं, मैं इनको जानता हूँ। अब बात आती है कि बहुत सारे लोग ये बात बोल रहे हैं कि चूँकि NRC असम में लागू हुई है और जहाँ से डर और भय पैदा हुआ वो असम वाली शर्तें लागू हो गई। असम में क्या हुआ था कि 1971 के पहले की डेडलाइन रखी गई, तो वहाँ का जो आ, वहाँ का जो प्रोविज़न है वो एकदम अलग है, असम की परिस्थितियाँ अलग है और वहाँ का प्रोविज़न इसलिए अलग है कि 1985 में जो राजीव गांधी सरकार ने असम अकॉर्ड किया था उसमें ऑलरेडी इस तरह के समझौते में शर्तें थीं, क्योंकि असम जूझ रहा था जो अवैध रूप से लोग आ गए थे उन समस्याओं से, इसलिए वो कट ऑफ डेट रखी गई थी। बट यदि यहाँ पे एनसीआर लागू होता है तो ऐसी कोई कट ऑफ डेट 71 या उससे पहले की इसलिए नहीं रखी जा सकती कि फिर तो बहुत सारी समस्याएं पैदा हो जाएगी, यानी कि एक समस्या को सुलझाने के लिए ढेर सारी आप समस्याएं पैदा कर लेंगे। तो असम एनसीआर से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब ऑन the record इस बात को कह रही है कि वहाँ से असम से तुलना इसकी ना की जा, NRC की जो नया अभी आने वाला है, कब आएगा कुछ पता नहीं है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसको जानने और समझने की ज़रूरत है कि जो ऑलरेडी भारतीय संविधान हमें अधिकार दे रहा है, जो उसमें प्रोविज़न है, अधिकांश लोग उससे कवर हो रहे हैं। ज़्यादा पांच तरीके से भारतीय नागरिकता मिलती है, उसमें जन्म के आधार पे जो है काफ़ी लोग कवर हो रहे हो रहे हैं। दिक्कत यदि कोई है तो 2004 के बाद वालों के लिए, वो भी किनका, जो जिनके माता-पिता इस देश में पैदा नहीं हुए और वो अवैध प्रवासी हैं, उनको दिक्कत हो सकती है, उनको सबूत जुटाने पड़ सकते हैं। तो आज के डेट में भी उनको अवैध माना जाता है, आज के डेट में भी उनको भारतीय नागरिक नहीं माना जाता है और वो किसी ऑफिस से जा कर के किसी कोई प्रमाण पत्र नहीं ले सकते। तो फिर हंगामे की वजह भी नहीं समझ में आ रही है कि यदि इतनी सी बात क्लियर हो जा रही है कि 2004 तक ज़्यादातर लोग कवर हो जा रहे हैं, तो अवैध प्रवासी जब होंगे तभी तो आपको दिक्कत होगी। देखते हैं आगे और क्या होता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।